हालो गैस, वेलकम बाक टो चैनल PCMB Digital Guru बेटा, अभी हम मनिपूर की जो कट ओफ है, उसकी बात करेंगे कि मनिपूर के कॉलेजिस जो है, उनकी कट ओफ कितनी गई थे पिछले साल तो भाई, जो फर्स्ट राउंड ओफ कट ओफ मनिपूर में थी, पिछले साल जो सिलेक्शन लिस्ट थी, तो उसकी अगर हम बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको एक तो दो कॉड्मीशन देख रहे होंगे मनिपूर निवस्टी में, एक तो ओरिजिनल इस्टिटुट इंफाल के लिए दिख रहा होगा, और दूसरा जो हमारे को नज़र आ रहा होगा, वो जो अलर नहरो के लिए नज़र आ रहा होगा, इसकी अगर हम दोनों की ही कम्माइन करके एक साथ देखें तो यूर केटेगरी में अगर आपके नंबर सड़े पांसो के आसपास थे, यानि कि 550 मार्क्स थे, और 550 मार्क्स का मतलब अगर हम पिशली बार से लेते हैं, यानि कि आपकी रांक कहीं ना कहीं 40,000 के आसपास थी, तो आपको यह एड्मिशन अराम से मिल ग पिशले साल के हिसाब से, इसमें, यह तो 40,000 हो गई बिटा है ना, तो अगर आपकी रांग पिशले बार 50,000 के आसपास थी, तो भी आपको ओभी सीम एड्मिशन यहां पे मिल गया था, अब अगर इसके लावा हम SC केटेगरी की बात करते हैं, और ST केटेगरी की बात करते ह हैं, तो SC केटेगरी में, जिन लोगों के नंबर, जो है, 80,000 के आसपास थे, उनको, sorry, not 80,000, it would be around 72,000 के आसपास उनको एड्मिशन मिल गया था, और अगर हम ST केटेगरी की बात करते हैं, तो जिन लोगों के नंबर, जो हैं, वो एक्जाम में आए थे, एक लाग के आराउंड जिनकी राएंग थी, उन लोगों को अराम से जो है, पिछले साल की जो cut-off थी, उसमें उनका नंबर पढ़ गया था, उनको जादा problems नहीं face करने पड़ी थी, so thank you so much for watching the video friends, please subscribe to our channel, keep supporting us.